हेलो दोस्तों, welcome to S K info target channel. S K info target channel पे आप लोग का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, जो भी सी सी एस यूनिवर्सिटी से 2022 में बीएड पास आउट है, उनकी जो है डिग्री आ चुकी है। तो डिग्री आप कैसे अप्लाई करेंगे 2022 वाले स्टूडेंट? अभी तक जो है 2021 का ही शो हो रहा था, जो जो 2021 में पास आउट थे, पर अब जो 2022 के पास आउट हैं स्टूडेंट, उनका भी जो है डिग्री जो है शो होने लग गया है। तो आप लोग अपनी डिग्री कैसे अप्लाई करेंगे, आइए इस वीडियो में आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। इस वीडियो से आप लोग को बहुत हेल्प मिलेगी दोस्तों, ताकि आप आसानी से अपनी जो है डिग्री को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, सी सी एस यूनिवर्सिटी की साइट से। तो दोस्तों, अगर वीडियो आप लोग को पसंद आएगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना और लाइक करना। तो दोस्तों चलिए हम सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र या गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। उस पर हम सीधे टाइप करेंगे दोस्तों सी सी एस यू, ठीक है, हम यहाँ पे टाइप करेंगे सी सी एस यू। चलिए जैसे कि मैंने टाइप कर दिया दोस्तों यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सी सी एस यू पे क्लिक कर देना। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे सी सी एस यूनिवर्सिटी का जो है ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आ जाएगा, W W W C C S university dot A C dot in, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर लेना। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे होम पेज ओपन होके आ गया सी सी एस यूनिवर्सिटी का। तो आप देखेंगे कि सबसे ऊपर जो ये है, आपको इस पर तीन लाइन जो दे रखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करके जब स्क्रॉल करके नीचे आएंगे दोस्तों, तो आप यहाँ पे क्या देखते हैं कि यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्टूडेंट सेक्शन दिखाएगा दोस्तों, ठीक है। स्टूडेंट सेक्शन, आपको स्टूडेंट सेक्शन पे जो है क्लिक कर देना दोस्तों, ठीक है। स्टूडेंट सेक्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देंगे। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। स्टूडेंट सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आप स्क्रॉल करके जब नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों तो ये रहा आपका ये स्टूडेंट हेल्प डेस्क, ठीक है, स्टूडेंट हेल्प डेस्क। इस पर आपको क्या करना है दोस्तों, क्लिक कर देना है, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कि एक नया पेज खुल के आ जाता है। और यहाँ पे जो पेज है इस पे है कि आप यहाँ पे apply for marksheet, duplicate marksheet, ठीक है। उसके बाद जो है लॉगिन, स्टूडेंट लॉगिन है, ठीक। अब उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे डिग्री की बात कह रहा है, ठीक है, न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर डिग्री, ठीक है, न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर डिग्री। तो आप यहीं से दोस्तों मार्कशीट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और डिग्री के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे करना क्या होगा, हम जो है यहाँ पे डिग्री वाले पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, डिग्री वाले पे क्लिक कर देंगे। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है कि एक नया पेज खुल के आ गया है, आ गया है या तो यहाँ पे आप देखेंगे new registration for degree till 2022, ठीक है, यानी पहले यहाँ पे 2021 दिखाता था बस, अब जो है दोस्तों 2022 दिखाने लग गया, ठीक है। तो अब 2022 वालों को करना क्या है, यहाँ पे अपना नाम जो है फिल करेंगे, किस में दोस्तों, इंग्लिश में। यहाँ पे आप अपना नाम इंग्लिश में फिल करेंगे, ठीक है, आपका जो भी नाम हो, ठीक है, आप अपना नाम जो है यहाँ इंग्लिश पे फिल करेंगे। यहाँ आप अपना नाम जो है हिंदी में फिल करेंगे दोस्तों, ठीक है, हिंदी में फिल करेंगे। उसके बाद अपने पिता का नाम इंग्लिश में, अंग्रेजी में, उसके बाद अपने पिता का नाम यहाँ पे हिंदी में करेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है आपके माता का नाम इंग्लिश में और यहाँ पे आपके माता का नाम जो है हिंदी में आपको लिखना है, ठीक। लिखने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको बीएड का अपना रोल नंबर डालना है, यहाँ पे बीएड का इनरोलमेंट नंबर फिल करना है, यहाँ पे आपको अपने मोबाइल नंबर फिल करना है दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है कि सिलेक्ट वन, ठीक है, यहाँ पे पाठ्य कोर्स है तो यहाँ पे पाठ्य कोर्स पे आप जब क्लिक करेंगे तो आप क्लिक करते ही देखेंगे दोस्तों यहाँ पे, जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है, क्लिक करते ही जब आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे आप देखेंगे बी ए बी कॉम अगर आप स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पे जैसे मैंने बी एड कर दिया, ठीक है, मैंने बी एड पे क्लिक कर दिया। उसके बाद दोस्तों सब्जेक्ट पूछेगा तो सब्जेक्ट आपका जो भी रहा हो, जैसे साइंस है अगर आप, तो आपको फिजिकल साइंस और मैथमेटिकल डालना पड़ेगा, ठीक है, pedagogy of physical, pedagogy of mathematics, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना, फिल करना पड़ेगा, एक सेकेंड दोस्तों। तो यहाँ पे आप जो सब्जेक्ट दे रखा है ना, यहाँ पे आपको दोस्तों फिल करना होगा ये पेडागॉजी ऑफ, अगर साइंस से हैं तो पेडागॉजी ऑफ मैथमेटिक्स और पेडागॉजी ऑफ फिजिकल साइंस। अगर आप इंग्लिश लिए हैं तो pedagogy of social science, pedagogy of English, pedagogy of commerce, जो भी आपका रहा हो, पेडागॉजी दो सब्जेक्ट होते हैं ना ऑप्शनल बीएड में, आपको वो यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे आप फर्स्ट डिवीजन है, सेकेंड डिवीजन है, जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आ जाएगा कि आप फर्स्ट डिवीज़न है, सेकेंड डिवीज़न आप देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए आप फर्स्ट डिवीज़न है तो मैंने फर्स्ट पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे दोस्तों आप जिस कॉलेज से भी बीएड किए थे, जिस कॉलेज से भी आप बीएड किए थे, आप यहाँ पे बीएड का नाम, अपने कॉलेज का नाम फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कि संस्थागत, ठीक है, रेगुलर हैं प्राइवेट हैं, तो आप रेगुलर हैं तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे, ये जो आपका दे रखा है यहाँ पे, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रेगुलर और प्राइवेट का ऑप्शन आएगा। जैसे कि मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे हमें जो है रेगुलर और प्राइवेट का ऑप्शन मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो अब रेगुलर है तो रेगुलर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप जो है कि किस ईयर में पास हैं, अगर 2021 वाले अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे 2021 डाल देंगे, 2020 वाले हैं तो 2020 डाल देंगे, 2022 वाले हैं तो 2022 डाल देंगे यहाँ पे, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ होती है यहाँ पे कमेंट की, ठीक है। यहाँ पे कमेंट में बहुत बच्चे फंस जाते हैं कि क्या करें। आपको हिंदी में भी करना, हिंदी में भी कर दीजिए, इंग्लिश में करना, कुछ ना समझ में आए ना तो आप लिख दीजिए बेस्ट यूनिवर्सिटी, कुछ भी ना समझ में आए तो आप लिख दीजिए बेस्ट यूनिवर्सिटी, बस आप बेस्ट यूनिवर्सिटी लिख दीजिए, बात ख़त्म। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपका मेल डालना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक पास पासवर्ड बना के डालना है, ठीक है। मेल बनाना और ये पासवर्ड आपको बनाना है अपने से, ठीक। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो है इंटर एड्रेस, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस आपका ग्राम, ग्रा, हाउस नंबर वगैरह वगैरह हो गया, पोस्ट हो गया, स्ट्रीट हो गया, जो भी हो। यहाँ पे आप जो है आप देखेंगे स्टेट, आप यूपी के हैं। उसके बाद आप जो है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, किसी भी डिस्ट्रिक्ट के हैं, जो भी उत्तर प्रदेश में पचहत्तर ज़िले हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको पिन कोड फिल करना है। पिन कोड फिल करने के बाद ये जो कैप्चा कोड आएगा यहाँ पे जो भी हो आप में दिखाए, आप यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद ये सबमिट का बटन है, इस पर आप सब क्लिक कर देंगे, ठीक है। सबमिट करते ही एक नया पेज खुल के आएगा। चलिए मैं दिखा देता हूँ ये भी आपको।
तो सबमिट करते दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है कि न्यू पेज ओपन होके आ गया है। तो इस वाले पेज में दोस्तों यहाँ पे जो है आपको जो है कि आपको अपना डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करना है, ठीक है। अब इस डॉक्यू जो है डॉक्यूमेंट में आप देखेंगे कि क्या क्या अपलोड करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको जो अपलोड करना है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे नीचे दे रखा है, ठीक है। आपको जो है कि सबसे पहले जो है ऊपर क्या अपलोड करना है, सबसे ऊपर आपको ऑल फाइल मार्कशीट, ठीक है। मार्कशीट का मतलब जो है आप बीएड का फाइनल ईयर, ठीक है, बीएड का जो है मार्कशीट अपलोड करेंगे, ठीक। उसके बाद जो है आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड जो है दोस्तों अपलोड करेंगे। फिर जो है इंटर्नशिप, इंटर्नशिप जो है आप लोग के लिए नहीं होता है, ये जो बीसीए वगैरह वगैरह ऐसा कोर्स कोई करते हैं मेडिकल से रिलेटेड, उनके लिए होता है। तो आपको बस करना क्या है दोस्तों, बीएड का फाइनल ईयर का मार्कशीट आपको अपलोड करना, उसके बाद आधार कार्ड जो है अपलोड करना है बस। उसके बाद आधार कार्ड अपलोड करते ही दोस्तों जो है आधार कार्ड अपलोड करते ही आपको क्या करना है, फाइनल सबमिट कर देना, ठीक है। सबसे पहले आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको जो है दोस्तों इस वाले पे आप जब आप चूज करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको जो है कि आपको जो है डिग्री जो है, सॉरी दोस्तों मार्कशीट जो है आपके बीएड की फाइनल ईयर की वो अपलोड करना है। ये अपलोड होते ही जब इस पर क्लिक करेंगे आप तो अपलोड हो जाएगा। अपलोड होते ही फिर यहाँ पे जो है आप चूज करेंगे तो गैलरी में आप चले जाएंगे अपने, फिर वहाँ से आधार कार्ड चूज करेंगे। यहाँ पे देखा है, देख सकते हैं लिखा है आधार कार्ड, ठीक है। तो आधार कार्ड इस पर जब आप अपलोड करेंगे तो आधार कार्ड अपलोड हो जाएगा। ये जो तीसरा ऑप्शन है, ये ऑप्शन दोस्तों ये इंटर्नशिप का है, तो इससे आपसे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आपको बस दो ऑप्शन दे रखा है, ये ये आपको यहाँ पे जो है डिग्री का सॉरी मार्कशीट आपको अपलोड करना है, यहाँ पे जो है आधार कार्ड अपलोड करना है, बस दो डॉक्यूमेंट अपलोड करके आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको फाइनल सबमिट कर देना है। फाइनल सबमिट करते ही जो है कि आपको लिख के आ जाएगा कि आपका जो है फाइनली सबमिट हो गया है। तो आप प्रिंट आउट कर लेना, निकाल लेना। उसके बाद जो है आप स्टेटस चेक करते रहना बाद में, वो उससे जो है कि आपको पता चलेगा कि ये जो है कि कब तक आ जाएगा। तो हालांकि apply करने के बाद दोस्तों एक हफ्ते एक हफ्ते में जो है आ जाता है, दस से पंद्रह दिन के अंदर आपका जो है डिग्री आपके घर पहुंच जाएगा। तो I hope आप लोग को हर चीज़ समझ में आ गई दोस्तों। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।